दोस्तों अगर आप जाना चाहते हो कि कैसे हैं अपने वेबसाइट के अंदर है मालेज अगर आपका वेबसाइट जो ब्लॉगर पर है अब अगर उसमें आप फूटर क्रेडिट एड़ करना चाहते हो तो बहुत यह सानी से कर सकते हो मैं आपको इस वीडिए में बताने हैं कि यह सरे काम आप कैसे कर पाओगे हैं अगर आपके पास कोई ब्लॉगर का अकाउंट है आप वहां पर अपना वेबसाइट बढ़ना रखे तो अगर आप फ्री टेंप्लेट यूज करते हो तो डेफिनिटि आप फूटर क्रेडिट को रिमूव तो बिल्कुल नहीं कर सकत लेकिन आप उसमें खुद का क्रेडिट डेफिनिटि आड़ कर पाओगे तो मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने लोग इस वीडियो में कि कैसे आप यह सरे काम कर पाओगे तो आपको थोड़ा बहुत स्टेमल का नोलेज डेफिनिटि होना चाहिए तो यह सरे काम आप पहले ओलगोने में न्यू को चूश करूंगा तो उसके लिए जस्ट ट्राइ दे न्यू ब्लॉगर पे क्लिक करके कांटीडिव कर देना और आपको सारा ओल ब्लॉगर वह वह न्यू वाले में कनवर्ट हो जाएगा और उसके बाद आपको कुछी नहीं करना है में इसमें म कमेंड्स में और थोड़ा सा आपको थीम में भी देखने को मिलेगा और यहां पर आपको बैकप पे सबसे पहले किलिक करके जो भी आपका HTML कोड भी होगा वह सारा का सारा थीम आप पहले बैकप बना लेजे माले ज़कर आपको एडिट करते से में कोई भी कोड का कोई भी एक एक वर्ड भी अगर डिलीट हो जाए तो सारा दिक्कत हो जाता है मतलब आपका टेंप्लेट बेकार हो जाएगा और किसी काम का नहीं होगा और आपको पता भी निचे लगए कहां पर है तो सबसे पहले आपको बैकप बनाकर रख लेना अधन के चाहिए जो भी कोड तो सबसे पहले आपको फूटा क्रेडिक आपको फाइंड करना पड़े कब इतने सारे kोड मतलब 4,000-5,000 के होते हैं तो इसमें आपको फाइंड करना है कि वो जो फूटर क्रेडिक है वह कहां पे होगा तो जिस्ट आपको बीच में क्लिक कर तो सोरा टेंप्रेट का है तो मैं सिंप्ली सोरा टेंप्रेट लिग दूंगा और उसके बाद सर्च करूंगा सोरा टेंप्रेट पे की जो फूटक क्रेडिट है वो कहां पे है वह वाला को तो उसके बाद जस्ट मैं लिग के सोरा टेंप्रेट और सर्च करूंगा और उसके ब आप complete देख सकते हो जो मैंने लिखा हुआ है अपने जो वेबसाइट के अंदर copyrighted by मतलब यह जो आप देख सकते हो कि m% और जो has 169 लिखा हो यह copyright का symbol का एक code है simply तो इसमें code पर काम चलेगा जो भी आपका होगा process तो यह जो यहां से लेके पूरा यहां तक आप देख सकते हो मतलब जितना यह जो पूरा है लाइन इस लाइन को आप simply hypertext मतलब hyperlink कह सकते हो स्टीमल में जो hyperlink create करते हैं एक तरीक है hyperlink है मतलब अगर आपको एक page से दूसरे page को connect करना है तो आप किसी भी आप जैसा है कि आप देख सकते यहां पर example आप मैं आपको दिखा रहा हूं यह जो मेन है मेन यह यह पूरा code कि आपको मत जो angle है open करना है उसको ए लिखना है फिर href लिखना है मत एच रेफर और single quotes के अंदर आपकी जो website फिर domain का जो भी address होगा domain ने उसको लिखना है फिर close कर देना है और आपका इस प्रोसेस आप backlinks बनाने के लिए आप कहीं भी comments कर सकते हो अपने website का नाम और और जो भी आप your text के अंदर अपना जो भी message लिखने चाहते हो लिख सकते हो जहां आप इस तरीके से आप लिखोगे तो comments box में केवाल आपका your text ही लिखाएगा मतलब जो your text पे जो भी लिख करेगा हो सीधी आपके website पर रेफर हो जाएगा तो यह तरीके का hyperlink होता है जो HTML के अंदर create किया जाता है कुछ इस तरीके से आपको यही काम अपने create वाले section में भी करना है तो simple सा आप मैं देख सकते हैं कि मैंने यहां पूरा जो process है वो सारा का सारा copy कर लिया है फिल्क शर्ट कहाँ से तो दिस्टीब्यूटीट बाई यह लिखा हो है इसको पूरा copy करने आपके में दीए ही होगा जए उसको पूरा copy करना है पूरा जहां एक close हो ओर जो वाल्बूरा फिल्क ऐसको अपको देख tehdują में यहां पी लिखा हो पूरा जो भी href, फिर r e al, जो भी do follow, style में आप color add करना चाहते हो, add कर सकते हो, वरना इसको छोड़ जाकते हो, blank, और target में आपको blank link देना है, और उसके बाद आपको जो भी नाम होके वेबसाइट का वो add कर देना, उसके बाद submit, मतलब full cover के सब को save कर देना है, save करने के बाद जब जहां आप अपने website में नीचे आओगे, तो आपको option मिलेगा, मतलब जहां पर फोटक credit होता है, तो आप देखो कि तो वहां पर आपको जो भी आपने लिखा होगा, जो भी अपने website काईडल्स दियागा, वही आपका यहां पर show करेगा, जिससे कि आप टेंप्लेट के अंदर यह सारी काम आप कर सकते हो, और इसमें ज्यादा आपको मैनत भी नहीं करने हैं, हाँ लेकिन एक चीज है कि आपको इस code का backup जरूर रख लेना है, मालिज अगर आपको गलती से कोई code remove हो गया, और आपका theme थोड़ा गरबड हो गया, तो वह सारा में जो भी URL है, मतलब जो भी आपको domain name होगा, उसको replace कर देजे, और बस आपका काम हो जाएगा, तो दोस्तों बस आज के लिए वीडियो मितते हैं है, अगर भी आपको अचारका इस video का लाइक करना, और अगर कोई भी आपको doubt है, तो आप comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपक को सबस्क्राइब ने किया है, तो जो जो सबस्क्राइब करना कुछ ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के लिए,